आज यह जो सेशन है इक करियर गाइडेंस का सेशन है बहुत सारे बच्चे जो अपनी करियर को जब डिजाइन करने की कूशिच करते हैं तो सोचते हैं कि क्या करना चाहिए बहुत सारी सर्विसेज हैं, बहुत सारी सेवाएं होती हैं, जिनने आप लोग All India Services, Central Services और State Services के नाम से जाते हैं All India Services के लिए UPSC paper conduct कराता है, आप सबको पता है, IS, IPS, IFS जो services है और Central Services की बात करते हैं, केंद्रिय सेवाएं, जो केंद्र सरकार के लिए काम करती हैं, उनके लिए SSE paper conduct कराता है जो राजी की सेवाएं हैं, यहाँ भी दो body आपको देखनेक बिल जाती हैं, एक State Public Service Commission होता है और एक हमको देखनेक बिलता है, जो service selection commission आप जिसको बोलते हैं, मध्य पिरदेश में जो professional examination board के नाम से जाना जाता है तो PSC क्या करता है, हमें इसके बारे में जानना है, PSC थुरू, काफी सारी vacancies के paper conduct कराये जाते हैं जैसे आपने देखा होगा, डिप्टी collector, DSP, नैपते सिल्दर, डिप्टी जेलर, CMO, फिकेट treasury officer, ये बहुत सारे नाम आपने सुने होंगे इन सभी बड़े बड़े जो अधिकारी हैं, इन अधिकारीों का जो paper है, ये PSC की दोरा conduct कराये जाता है बहुत सरल भासा हमें समझने की कुशिश करें, तो राज जी के जो administrative officers होते हैं, जो प्रिसासनिक अधिकारी होते हैं, इनकी भरती कौन कराता है, मद्धिप्रिदिस Public Service Commission कराता है, MPPSC कराता है तो MPPSC को करने के लिए आपको क्या चाहिए, कब आप इसकी तैयारी कर सकते हैं, ये सारी चीज़े हमको यहाँ पर जानना है बची देखो जैसे अगर मैं आपसे बात करूँ, सबसे पहला option आपके सामने है सर युग गता, कि क्या qualification यहाँ पर हमें होनी चाहिए बची जब qualification की बात करते हैं, तो दू चीज़े हैं यहाँ पर आपके लिए matter करते हैं अगर आप civil services की तैयारी कर रहे है, civil services की तो graduation होना चाहिए, मतलब degree किसी भी stream में आपकी हो सकती है वो tech हो सकते है, non-tech हो सकते है, mess हो सकता है, arts हो सकता है, commerce हो सकता है एक normal जो degree होती है, जो UGC से मानता प्राप्त बिस्विध्यालयस होनी चाहिए और जब आप paper देने जा रहे हैं, तब तक आपके वो complete होनी चाहिए लेकिन अगर आप state forest service की तैयारी कर रहे हैं, राज बन सेबा की तैयारी कर रहे हैं तो बच्चे यहां आपको चाहिए कि आपके पास science या tech में कोई degree होना चाहिए जो बन भिभाग है, उसमें district forest officer की vacancy निकलती है, जो PSE conduct कराती है उसके लिए आपको चाहिए कि technical या science background से आपके degree यहां पे होना चाहिए तो सबसे पहले हमने बात की यूगता के बारे में, यूगता क्या होनी चाहिए, डिगरी चाहिए, वो किसी भी तरीकी सो सकती है वो सरकारी college हो सकता है, वो private college हो सकता है, वो open हो सकती है, वो distance हो सकती है, वो regular हो सकती है ऐसा कोई फरक नहीं पड़ता, आपकी back है, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी तरीके से टिगरी होनी चाहिए, बैलेड यूनिवर्शिटी से होनी चाहिए, जिसको UGC ने मानता प्रदान की हो फिर हम लोग बात करते हैं सर, age criteria क्या है, बच्चे minimum age criteria 21 years है, 21 साल की उम्र हो जानी चाहिए और जरूरी भी है, आप प्रिसासनिक अधिकारी बनने जा रहे हैं, थोड़े से अधिकारी आपको लगना भी चाहिए, तो 21 साल की उम्र होना चाहिए, और अधिकतम 40 है, age relaxation according to derivation आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है, हाला कि जो बाहर की बच्चे हैं उनके लिए 33 आपको देखने को लेगी, या जो आपकी police forces बाली हैं, वहाँ भी आपको general category में 33 age देखने को मिल जाते हैं, तो हम ऐसे माल लेते हैं, जो minimum age है, वो 21 years है, और जो maximum age है, फॉर्म उसको 40 years मान के चलते हैं, दो age criteria है, हाँ, age की साथ एक दिक्कत यह है, कि आपकी age form डलने तक 21 years complete हो जाने चाहिए, तो वो सारे बच्चे जो age को लेके परिशान होते हैं, आपको परिशान नहीं होना है, 21 साल जब आपकी complete होगी, तब ही आप eligible होगे, paper debit होगी, फरजी बाड़ा करके तो joining में आपको बाहर कर दिया जाएगा, आपको ballot नहीं माना जाएगा, clear है, और आरक्चेन के साब से age relaxation आपको मिली जाता है, जैसाब एक सर्विसमेन है, या आप SC से आते हैं, SD से आते हैं, वो 5-5 साल का difference आपको सब में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, आरक्चेन की बा लिमन्स को horizontal reservation मिला हुआ है, बागी सब को vertical मिला हुआ है, तो 33% का मतलब है कि उस category की 33% सीट है, महिलाओं के लिए यहां पर क्या रहेंगी, आरक्चीत रहेंगी इस बात का दिहान रखना, पर हम लोग बात करते हैं, exam pattern के बारे हैं, एक्जाम pattern क्या है, पर चे, exam pattern तीन stages में हाँ पर होता है, चार इस्टिश भी आप लोग यहां पर मान सकते हैं, सबसे पहला होता है, preliminary examination, जैसे आप लोग भी परिक्चा के नाम से जानते हैं, या प्रारामभिक परिक्चा के नाम से जानते हैं, इस में हमें दो paper देखने को मिलते हैं, एक GS1 देखने को मिलेगा, एक GS 1 में, General Histories 1 में, GK और GS आता है, जिसमें History, Geography, Quality, Economy, Science, Information Technology, Current Interface, MPG के, इन सब को मिलाके, 100 प्रिष्ण आपको देखने को मिलते हैं, और हर प्रिष्ण के दो नमर आपको मिलते हैं, मतलब 200 नमर का पेपर होता है, और ये आपका Marking बाला पेपर है, कि इसमें जितने ज़्यादा आपके नमर आएंगे, वहीं से आपका Cut-Off Decide होगा, Civil Services के लिए, तो पहला पेपर GS का है, जिसमें आपको इस सारी सब्जेक्ट देखने को मिलते हैं, दूसरा पेपर जैसे आप तो General Study Second के नाम से जानते हैं, Commonly CSET या Aptitude Test के नाम से जाना जाता है, जिसमें Math, Logical Listening और Language आपको देखने को मिलती हैं, इसमें भी 100 सवाल होते हैं, दो नमर यहाँ पर भी मिले हुए हैं, जो Civil Services बाले बच्चे हैं, इनकी लिए क्वालिफाइंग है, कैटिगरिया के एसाब से 40% और 33%, लेकिन जो Forest Service बाले बच्चे हैं, इनकी लिए ये मार्किंग बाला पेपर है, क्योंकि दौनों के मार्क्स एड़ होंगे, तभी आपके Forest का कट ओफ यहाँ पे निकाला जाता है, तो Preliminary Examination में दो पेपर होते हैं, GS1, GS2, Civil Services के लिए GS1 important है, और Forest Examination के लिए दोनों पेपर आपके important हैं, इस बात का ध्यान रख़णा हैं, फ़र में लोग बात करते हैं Means Examination के, जब आप Pre को qualify करते हूँ, तो 20 टाइम बच्चे लिए जाते हैं, मतलब जितने पद हैं, उन पदों के 20 गुना बच्चे qualify करते हैं Means Examination के लिए, मेंस में 6 पेपर आपको देखने को बिलते हैं, पेपर 1 जिसमें आपको देखने को बिलेगा, History and Geo देखने को बिलेगा, तो हम लोग बात करते हैं, पेपर 2 में आपको पॉलिटी यहां पे देखने को बिल रहा है, और सोचिलोजी की पॉर्ट्शन को एट किया गया है, 300-300 नमबर के हैं, पेपर 3 के हम लोग बात करें, तो यहां पे Science and Tech और Economy को सामिल किया गया है, पेपर 4 में Ethics, नेती सास्ट और Management and Personality Development को सामिल किया गया है, 5 पेपर आपका हिंदी का होता है, और 6 पेपर आपका ऐसे है, और फिर आपको जो में सेग्जाम निशान है, 3-3 घंटे के पेपर यहां पे होते हैं, लिखेत होता है, लिखना होता है, बाइफरिगेशन ऑफ मार्क्स है, जैसे वेरी सॉट कॉस्चिन, सॉट कॉस्चिन और लोंग कॉस्चिन आपको देखने को मिलेगी, दिए गए सब्द सीमा में उनके उत्तर आपको लिखना होता है, यह पेपर लगातार होते हैं, जैसे पांच तारीक से हैं, तो छे दिन लगातार आपके पेपर होंगे, तीन घंटे का सामें आपको मिलता है, और यही सबसे important stage है, अगर आप PSE की तयारी कर रहे हैं, तो सबसे important stage आपका means examination है, तो मेरी एक सलाह है, जब भी आप तयारी करना सुरू करें, आप कूशिस ये करें, कि पहले मुख्य परिक्षा के सिलिबस को तयार करें, अगर वो आपने तयार कर लिया है, तो फिर आप पेपर को बहुत आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि प्रिस सिल्फ क्वालिफाईंग है, उसके marks एड नहीं होते हैं, किसी भी stage में, means examination में, जतना अच्छा आप लिखे आएंगे, जतने आपका score अच्छा होगा, उतना ही आपको benefit मिलेगा, final post लेने में, जब means qualify कर जाते हैं, तो तीन गुणा बच्चों को interview की call आते हैं, और interview के बाद final selection होता है, final list आपको देखने को मिल जाती है, clear है, तो पहला prelim से, तूसरा में से exam रिशा ने, सबसे key point है, तीसरा interview, interview is all about your belief, and confidence, कितनी मेहनत की है, कितना भरोशा है, कितना यकीन है, कितने capable आप है, experiment करता है, interview में आप, ठीक ठाक नमल लेकर आ जाते हैं, 2075 सा आपको देखने को बिलें, ठीक ठाक मार्क्स बच्चों को मिल जाते हैं, और ये post दिलाने में भी आपको मदद करता है, जैसे interview आता है, final list आती है, फिर आपके document verification होते हैं, हाइट मांगते हैं, एक 85 के आसपास आपके ओनी चाहिए, और सेम कहानी DSP के लिए, physical होता है, पैदल चाल आपको चलना होता है, और हाइट यहाँ भी आपकी major की जाती है, ठीक है, cut off तो बच्चे, cut off paper के पहला नहीं बिता सकते हैं, इतना जाता है, पर average अभी जो जा रहे हम उसकी बात कर सकते हैं, पिछले 2-3 सालों से 75 की उपर ही जा रहा है, 80 के आसपास cut off जा रहा है, तो बहुत मेहनत आपको यहाँ पर करनी पड़ेगी, तो यह एक brief information है, कि आप 12 के बात क्या कर सकते हैं, एक और बात ध्यान रखिए, आजकल बहुत सारे बच्चे क्या हैं, कि 10 भी यार भी से तयारी करना शुरू कर दिया है, ऐसा नहीं करना चाहिए, college में एड़िशन दीजिए, college के साथ साथ आप PSE के तयारी कीजिए, 2 साल, 3 साल में अपना syllabus तयार कीजिए, अपने आपको mentally prepare कीजिए, और एक अच्छे प्रसासनिक अधिकारे बनके, अपनी जीवन को आसान कीजिए, तो MPPSE से सम्मंदित, लगबख सभी जानकारी हमने आपके आपके आपर दैने का प्रयास किया है, इन सभी पर एक detail वीडियो धीरे-धीरे करके, कि हम आपको provide कराते रहेंगे, I hope कि आपको ये जो जानकारी है, ये बहुत useful रही होगी, और राज सेबा की जब आप तयारी करेंगे, तो ये वीडियो आपको बहुत helpful रहेगी, ये आपका मारदर्शन करने बाली होगी, ठीक है, थोड़ी बहुत information इदर उदर हो जाती है, प्लीज उसको लेकि आप लोग परिशानों दोगेगा, हम आपसे लगातार मिलते रहेंगे, खुश रहेए, मस रहेए, और बहतर तरीके से बढ़ाई कीजिए, हैवाद नाइस देंग,